प्याज में बनेगी तेजी, जानिए क्यों। निर्यात बंदी के बावजूद प्याज का दाम एक बार फिर बढ़ने लगा है। देश के सबसे बड़े प्याज उत्पादक महाराष्ट्र की पांच मंडियों में शुक्रवार को प्याज का अधिकतम दाम तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। इससे किसानों में और भी अच्छा दाम मिलने की कुछ उम्मीद जगी है, क्योंकि export से पहले प्याज का थोक भाव किसानों को चालीस रुपये क्विंटल तक मिल रहा था, जबकि सात दिसंबर को export बंद होने के दो तीन दिन बाद ही अधिकतम दाम घटकर एक हजार पाँच सौ रुपये क्विंटल तक आ गया था। अब एक बार फिर मंडी में भाव बढ़ना शुरू हुआ है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अधिकारियों ने बताया कि 5 जनवरी को कोल्हापुर में प्याज का अधिकतम दाम तीन हजार एक सौ रुपये क्विंटल तक पहुंच गया। export बैन के बाद यह सबसे ऊंचा दाम है, जबकि पुणे जिले की जुन्नर, पुणे, नागपुर की कामठी और सतारा की वाई मंडी में अधिकतम दाम तीन हजार रुपये क्विंटल दर्ज किया गया, जबकि न्यूनतम दाम पाँच सौ से दो हजार रुपये प्रति क्विंटल के बीच चल रहा है। जबकि export बैन के तुरंत बाद कुछ मंडियों में न्यूनतम एक सौ से दो सौ रुपये क्विंटल तक ही रह गया था। प्याज का दाम कम करने के लिए सरकार अब तक हर तरकीब लगा चुकी है। किसानों का कहना है कि सरकार के पास export बैन करने के बाद किसानों को बर्बाद करने का अब कोई और हथियार नहीं है। सरकार ने सबसे पहले अगस्त में प्याज export पर चालीस परसेंट ड्यूटी लगाई और फिर उसके बाद आठ सौ डॉलर का न्यूनतम निर्यात मूल्य तय किया। नेफेड और एनसीसीएफ से सस्ता प्याज बिकवाया, तब भी दाम नहीं कम हुआ था तो export ही बंद करवा दिया। export बैन के एक महीने बाद अब दाम फिर बढ़ने लगे हैं। इस साल देश में प्याज का उत्पादन कम हुआ है। लगभग दस प्रतिशत उत्पादन में कमी का सरकारी आंकड़ा सामने आया है। रबी सीजन में भी कम रोपाई के संकेत मिले हैं, इसलिए दाम घटाने की हर कोशिश बेकार जाती है। अगस्त दो हज़ार तेईस से ही यह देखने को मिला है कि जब जब सरकार प्याज का दाम घटाने वाले फैसले लेती है, तब थोड़े दिन दाम गिरते हैं, लेकिन फिर बढ़ने लगते हैं, क्योंकि उत्पादन कम है। दूसरी बात यह है कि किसान अभी खरीफ सीजन के प्याज को थोड़ा रोककर मंडी में ले जा रहे हैं। वैसे खरीफ सीजन का प्याज स्टोर नहीं किया जाता, कुछ दिन ही उसे रोका जा सकता है। export प्रतिबंधित होने के बाद भी दाम बढ़ रहे हैं, इसलिए अब बाजार में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अब जल्दी export खुलने की उम्मीद नहीं है। Bureau report, Market Times TV.